ड्रिंचिंग क्या होती है और किस प्रकार करते हैं आज मैं आपको यह बताऊँगा किसान साथियों अभी मैं टूर पर गया था पंजाब के जहां पर मैंने कुछ भाईयों को देखा कि वो ड्रिंचिंग को नहीं समझते या उन्होंने मेरी वीडियो 246 नंबर नहीं देखी है यह मेरा पोदा एक वर्स चार महीने का है तो आपको देखे पोदे के यहां से और लगभग आपको आठ इंच तक मैंने एक घेरा बनाया है जो उपर साफ दिखाई दे रहा है जब भी हम प्रिंचिंग सब्द का इस्तेमाल करते हैं तो हमें इसका आर्थ है कि पोदे की जड़ो को दवाई पिलाना हमने बताई गई मात्रा को पानी में घोल लिया और फिर इस एरिये में यहां पर धीरे धीरे देंगे ध्यान रहे यह दवाई इस एरिये से बहार नही सेरिये में दे ताथ पर यह यह है कि पोदो के नीचे तक दवाई पहुंचनी चाहिए अगर आप बहुत बड़े किसाने आप ड्रिप का इस्तेमाल कर रहे तो ड्रिप को पोदो के पास लाईए जिससे के यहां पर जाए और यह ध्यान रखें कि ड्रिप में दवाई उस सम चोड़ें जब पहले यहां पर थोड़ी सी नमी बन जाए या यहां पर पानी चलना सुरू हो जाए इसके बाद जो मैंने सबसे बड़ी कभी देखी है वो यह देखी है कि जहां पर रेतली जमीन है जो हर्याना का पार्ट है पंजाब से लगा हुआ अबोहर फाजिल का और तो वो दवाई बहुत जल्दी नीचे चली जाती है चूकि पानी की होल्डिंग कैपेसिटी नहीं है पानी की धारण छमता जमीन के अंदर नहीं है जैसे मेरी जमीन है यह बलूई दोमट मिट्टी है यह पानी को धारण कर सकती है तो ऐसे छेत्रों में जब भी आप दवा कि जो दवाई की मातरा बताई गई है उस मातरा को आधी आधी कर तीन दिन के अंतराल से दे तो वहाँ पर अच्छी तरह बन जाएगी दूसरा यह है कि दवाई देने से पहले वहाँ पर थोड़ी नमी बना ले अगर आप इन चीजों का ध्यान रखोगे तो आपके पोधे स्वस्थ होंगे इसका विचार मुझे महां से आया जम मैं अभी दो किसानों के हैं गया तो महां पर देखा कि उनको ड्रिंचिंग का मतलब नहीं पता था एक मेरे किसान भाई ने तो अंजाने में उस पर दवाई स्प्रे कर दी ती ड्रिंचिंग का मतलब यह समझा प्रिदा लेता हूं धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैभारत वंदेमाद